अविनास इंस्ट्टीटूट आफ एजूकेशन में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अविनास मिस्ट्रा दोस्तो आज किस वीडियो में हम महादीपों और महासागरों के उत्पत्ति किस प्रकार हुई उसको समझेंगे और अच्छे से अध्यान करेंगे महादीप, प्रायदीप और द्विप में क्या फर्क होता है तो उसको समझने से पहले आईए हम मानचीतर समझते हैं महादीप और महासागर को मानचीतर पे किस प्रकार देखा जाता है या किस प्रकार समझा जाता है उसका अध्यान करते हैं दोस्तो अगर आप प्रिथवी पर देखोगे तो पहले आप मांचित्रे देखिए यहाँ पर यह जो सफित कलर का दिखाई दे रहा है यह क्या है अस्थल है अस्थल यानि की जमीन है और यह जो निले कलर का दिखाई दे रहा है यहां पर निले कलर वाला भाग जल है जल यानि की पानी है अगर आप प्रिथवी पर देखो गए तो आपको दो ही चीजे दिखाई देगी 29 प्रतिसद भाग आपको अस्थल दिखाई देगा अस्थल या यानि कि पानी ये चारों तरब देखेंगे जो बहुत निला निला कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा ये सब क्या है ये सब जल है ठीक है प्रित्वी पर 29% भाग अस्थल यानि कि जमीन पाया जाता है 71% भाग जल पाया जाता है इतना आप समझ लिया रहेगा अब हम समझ अस्थली भूभागों को महाद्वीप कहा जाता है ध्यान से समझेए इस समुद्र सता है समुद्र सता से उपर उठे हुए बहुत बड़े अस्थली भूभाग है बहुत बड़े अस्थली भूभागों को महाद्वीप कहा जाता है यहां पे जो सफेद कलर का दिखाई दे है इसमझ में आ गया सबसे अधिकन से है एसीया महाद्विफ है दूसरण जो है अफ्रीका महाद्रिफ है तीसरा है उत्वरी अमेरीका चौन है दक्छडी अमेरिका पांच वह है अंटार्क हर्टीकर चठवा है यूरोप और सात्वा है आश्ट्रेलिया प्रिथिवी के ऊपर कुल साथ महाद्वीप हैं कौन कौन से हैं एसिया अफ्रिका उत्तरी अमेरिका दच्छडी अमेरिका अंटार्किटिका यूरोप और आश्ट्रेलिया सबसे बड़ा महादिव कौन सा है? सबसे बड़ा महादिव एसिया है सबसे छोटा महादिव कौन सा है? सबसे छोटा महादिव जो है? आश्ट्रेलिया है यहाँ पर आप देखके थोड़ा सा हैरान हो रहे हैंगे यूरोप और एसिया ये दोनों एक ही अस्तलखंड है लेकिन यहाँ पे यूराल परवत क्या करता है यूरोप और एसिया को अलग करता है इतना आप समझ में आ गया रहेगा दोस्तों अभी हम समझते हैं कि प्रायदीब किसे कहा जाता है प्रायदीब किसे कहा जाता है प्रायदीब समझने में लो को कहते हैं जो एक तरफ अस्थल से जुड़ा होता है और तीन तरफ पानी से घिरा होता है प्राइदीब उन भूखंडों को कहते हैं यहां पर भारत देखी एक तरफ क्या हुआ है अस्थल से जुड़ा हुआ है और तीन तरफ पानी से घिरा होता है उसको क्या कहते हैं प्रा भूखन लोगों कहा जाता है जो चारो तरब पानी से घिरे होते हैं द्वीप उन भूखन लोगों कहा जाता है यहां पर दिखे एक छोटा सा द्वीप है चारो तरब क्या हुआ है पानी से घिरा होता है बहुत बड़े अस्थली भूभागों को महा द्वीप कहा जाता है और समझते हैं मांचितर के उपर इसका ध्यान करते हैं तो दोस्तों प्रिथवी के उपर उल पांच महासागर है वो कौन-कौन से हैं इसको हम देखते हैं और सबसे पहले हम समझते हैं महासागर क्या होता है महासागर जो होता है जल मंडल का प्रमुख भाग होता है जो पानी दि तो क्या होता है पृत्यवी जूए 71-203पmaни से धका उख़ूए उस वाले भाग को हम लोग तहे हैं महाँसागर कहते हैं तो पृत्यूपी के ऊपर किदने महाँसागर है तो 5 भी कून लग नहीं है एक ही भाग हैं समझ में आगय रहेगा आपको तो यहां पर दिखाई दे रहा होगा इसे जोड़ देगो तो एक ही हो जाएगा पृति भी गोल है ना तो सबसे बड़ा महासागर कौन सा है प्रसांथ महासागर दूसरा जो है अटलांटिक महासागर यहां पर हिंद महासागर, तिसरा कौन सा है, हिंद महासागर, चोथा है, दच्छडी महासागर, दच्छडी भाग में होने के कारण इसका नाम क्या है, दच्छडी महासागर है, यह देखो यहाँ पे हिंदूस्तान है, इसलिए इसका नाम हिंद महासागर है, और इधर आपको सागरों की उत्पत्ति किस प्रकार हुई इसको हम समझते हैं दोस्तों मैं लिखने के लिए थोड़ा सा इसको मिटाऊंगा एसए और यूरोप को मैं मिटा दूँगा ताकि आपको लिख के समझा सको हूँं जर्मन के एक जलवाईव सास्तिरी थे जिनका नाम था अल्फ्रिड वेगनर अल्फ्रेड वेगनर ने इक 6ист तॉ आरा मैं सिद्धांत दिया उस सिद्धांत के अनुसार उन्होंने बताया कि म प्रिथिवी अपनी गोल है वेगनर के अनुसार कार्बोनी फेरस यूग में समस्त अस्थलखंड आपस में जुड़े हुए थे वेगनर के अनुसार कार्बोनी फेरस यूग में यानि कि अतीत काल में बहुत समय पहले अतीत काल में जितने भी अस्थलखंड हैं चाहे उत्तर अमेरिका हो दच्छडी अमेरिका हो अफ्रीका हो यहाँ पर एसिया यूरोप आस्ट्रेलिया इस समस्त अस्थलखंड आपस में एक साथ जूड़े हुए थे यानि कि पूरे प्रिथिवी पर एक ही महादुईप हुआ करता था उस महादुईप को उन्होंने क्या नाम दिया पेंजी आ नाम दिया यानि कि अतीत काल में प्रिथिवी के उपर एक ही महादुईप हुआ करता था जिसका नाम उन्होंने पैंजी आ दिया ठीक है जिसका नाम उन्होंने पैंजी आ दिया और पूरे प्रिथिवी पर एक ही महासागर हुआ करता था जिसका नाम उन्होंने पैंथा लासा दिया वेगनर के अनुसार कार्बोनी फेरस युग में समस्त अस्थलखंड आपस में जुड़े हुए थे एक विसाल महादवीप हुआ करता था उस विसाल महादवीप का क्या नाम था पैंजी अनाम था पैंजी अनाम था पैंजीया दो भागों में तूटके अलग हो गया पैंजीया दो भागों में बढ़ गया एक उत्तर और एक दच्छडी भाग उत्तरी वाले भागों उन्होंने नाम दिया अंगारा लेंड अंगारा लेंड और दच्छडी वाले भागों उन्होंने गुंडवाना लेंड कहा वेगनर ने क्या कहा कर्बोनी फेरस यूग के बाद जो पैंजिया था उसका विखंडन हो गया पैंजिया दो भागों में बढ़ गया एक भाग उत्तर की तरफ प्रवाहित हुआ और एक भाग पस्चिम की तरफ उन्होंने क्या कहा जितने भी महाग्वीप हैं उन्होंने बताया जो अस्थल खंड है जो अस्थल खंड होता है प्रिथिवी के सता पे तैरता है तैरने का मतलब साल में एक या दो इंच अपने जगा से खिसक जाता है तो उसके बाद जब पैंजिया तूड़ गया, तो उसके बीच में थोड़ा सा जगा आ गया, इस जगा में पानी भर गया, तो यहाँ पे एक सागर बना, जिससे उन्होंने उस सागर का नाम देए, टेथिस सागर, पैंजिया का विखंडन हो गया, तो उपर वाले, उत्तरी भाग को उन्होंने अंगारा लेंड कहा, दच्छडी वाले भाग को बंडवाना लेंड कहा, और जो तूटने के बाद जगा में, जब कोई चीद तूट जाता है, चारो तरब पानी है, तो बीच में पानी भर जाएगा, जहां पे पानी भर गया, उन्होंने उसका क्या ना हुआ एसीया एसीया और यूरोप और उत्तरी अमेरिका उत्तरी अमेरिका यूरोप और एसीया अंगारा लेंड के भाग थे क्योंकि अंगारा लेंड क्या हो गया तूटके अलग-अलग भागों में बढ़ गया ठीक है आपको समझ में आ गया रहेगा और यह जो कॉंडवान यह सब किसके भाग थे एसब गौंडवाना लेंड के भाग थे जो था दच्छडी अमेरिका अफरीका आस्ट्रेलिया और प्राइदीपी भारत यह जो था किसका भाग था गौंडवाना लेंड का भाग था ठीक है इसी प्रकार महादीप और महासागरों की उत्पत्ती हुई मुझे उमीद है कि आपको समझ में आ गया रहेगा ऐसे बहुत सारी वीडियो देखने के लिए रुपया मेरा यूटूब चैनल लाइक किजिए सेर किजिए, सबस्क्राइब किजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद